हेलो दोस्तो, वेलकम बैक टो जॉई शेविंग चैनल, मैं यही उमीद करता हूँ कि आप लोग एकदम स्वस्थ होंगे और एकदम मस्थ होंगे, आपकी शेविंग भी एकदम अच्छे हो रही होगी, आफकोर्स जॉई शेविंग चैनल के वीडियो देखे, तो इससे पहले है कि हम आगे बड़े, प्रीज सब्सक्राइब कर लो, बेल आइक़ों को क्लिक कर दो और चालू करते हैं हम एक शेविंग वीडियो आज की प्रोडॉक्ट जो मैंने शेविंग करने के लिए वो बड़ी mixed & match ऐन उसमें नया प्रोड़डक्ट भी है और use प्रोड़क्ट भी है और कुछ नय प्रोड़क्ट में आपको दिखाऊंगा अभी तो आज के शेविंग वाले जो प्रोड़क्ट है वो आप देख लीजे और फिर हम step by step शुरू करते हैं shaving process ये इस सब आपने द्यान दिया होगा कि मैंने का हम step by step शुरू करते हैं shaving process काफी लोग मेरे को comments में या message करके पूछते हैं कि sir ये blade हमें नहीं जमरी मेरे बाल कड़क रहते हैं soft नहीं होते हैं beard बड़ी ही you know सख्स हो दियाती है shaving के बात में बड़ा ही सुखा सुखा लगता है तो हम लोग क्या करें तो मैं आपको हमेशा कहता हूँ shaving is a step by step process हर process important है ये वो नहीं है कि लगा लिया कर लिया और निकल गए वह ऐसा नहीं है ये अब देख सकते हो आप मेरी चेहरे पे से कि बहुत गर्मी है आज बहुत humidity है और चेहरा क्या होता है थोड़ा oily हो जाता है मेरा humidity में तो मैंने वो oiliness हटाने के लिए यूज किया ये पतंजली का sounder ये face wash वैसे इन जनरल अगर आपको मैं बता हूँ तो मैं यूज करता हूँ पिंक वॉल्फ के face cleansers क्योंकि इसमें है morocan clay wooden sandalwood it is a face cleanser pack and scrub at the same time ठीक है और हम यूज करने वाले है pearl shaving का ये brush तो last time आपने देखा था मैंने इसी प्रकार का एक similar sbc402 यूज किया था आज ये वाला brush यूज करेंगे और हम इसके बारे में जानेंगे bristles तो कावी similar है उस brush के handle ओई बड़ाई चांदार wooden looking handle है लेकिन मेरे को लगने रहे बोड़े ये resin का ही बना हुआ है ठीक है इसमें बहुत बड़ीया logo दिया हुआ है pearl का और shaving cream यूज करेंगे तो चलिए shaving शुरू करता हूं और एक एक product के बारे में बात करते हैं चालू करता हूं face wash की step तो मैंने बताई दिया कि मै चेहरे पर खुड़ा पानी मैंने लगा लिया चेहरे पर आप जो है shaving cream आज का हमारा Bombay shaving company का shaving cream अगये हैं आप चाहे तो Amazon पर ढूंड लीजे या shaving kit.in पर ढूंड लीजे वहाँ पर आपको मिल जाएंगे brush pearl का synthetic bristles नया release है इसके काफी सारे और variations भी है काफी नए models भी है वह म shaving cream ये इस तरह की consistency का है और मैं ये apply कर लेता हूँ लगभग इतना ना बहुत जादा ना बहुत कम खुश्बू इसकी अच्छी है very good तो overall अगर कहूं तो मैं acquiesy खुश्बू एक परकार से बहुत जादा strong है ना बहुत जादा mild या subtle है it is somewhere in the middle but it is very pleasant accuracy है ये बहुत बढ़िया लाधर क्रेट हो रहा है तो मैं drive करके गया और ठक गया और you know काम भी था मुझा आज बाहर और पसीना भी आ रहा है तोड़ी थकान भी हो रही है बारिश भी हो रही है युमिट भी लग रहा है तो मैं शेविंग नहीं करता वीडियो नहीं बनाता फिर मैंने खुच से बुला कि देखो ऐसे बहाने तो बहुत बना सकते हो शेविंग नहीं करने के लेकिन शेविंग करने का मौका ढूबना चाहिए with all the challenges with all the mood swings with all the frustration you should always look forward for a good shave of course अगर आपकी दाड़ी है तो जबर जस्ती मत करो skin को वो मत करो कि कुछ भी करके मेरे कुछ शेव करना है वैसा नहीं अगर आपको लगता है क्या आप कर सकते तो करो क्योंकि यार मैंने कुछ shaves में in fact काफी सारे shaves मैंने से realize किया है कि कुछ तो challenges थे जिसके करना मेरा mood थोड़ा अच्छा नहीं था लेकिन shaving करके यार सही बड़ा अच्छा लगा psychologically भी बड़ा अच्छा feel हुआ relaxing feel हुआ stress level कम हुआ एक achievement का feeling मिला हुझे so I was very happy so मैंने का अच्छ नहीं आर आज भी चाहे कि इतने भी challenges हो मैं आज shaving video बनाऊंगा आप लोग के लिए तो यह बहुत ही शांदार लादर थोड़ा साई shaving cream लिया था हमने एकदम यह voluminous भी नहीं यह proper fluffy लादर है and really very good खुश्बू भी अच्छ है और उसमें cooling effect भी है cooling effect भी है cooling effect भी अच्छा खासा है बहुत जदा मैं Bombay shaving company को really hats off करता हूं जो यह shaving cream बनाया है वह बहुत बढ़ी है काफी लोगों पसंद आया मैंने कोई दोस्तों को kids भी gift किये वह daily shaving करते हैं और उनको razor भी काफी पसंद आई सिर्फ एक ही challenge है if someone from the Bombay shaving company is looking this video कि जो handle है वह थोड़ा सा slippery है तो अगर आप उसमें knurling add कर सको दो वह बहुत ही बढ़िया razor हो जाएगा लेकिन हम तो कुछ तिकड़ा भी करेंगे कुछ अलग करेंगे तो आज हम use करने वाले है रोमर 7 का यह hybrid head वाला razor very heavy बहुत बहुत है और इसका मैं weight आपको यहाँ पर बता दूँगा एक तरफ से open comb एक तरफ से close comb आप बोले का भाई इसलिए तो hybrid बोल रहे है इसको तो yes definitely इसलिए hybrid बोल रहे है और blade इसमें मैं जा आज use करूंगा तो पहले disassemble भी कर लेता हूं इसक ठीक है blade आज की है big chrome platinum और आपको दिख रहा होगा मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है one तो मैंने क्या किया है ना जो भी blade में use करता हूं तो उसका एक shave होने के बाद मैं one लिख देता हूं rubber के उपर तो मेरे को पता रहता है कि यार यह blade जो है वो मैंने कितनी बार use की हुई है वरना अगर आप लिखोगे नहीं है और काफी सारी blades आप test कर रहे हो या you know देख रहे हो कि आपको कौन सी blade जम रही है और उसके हिसाब से trial कर रहे हो तो फिर आप भूल जाओगे और फि फिर आपका assessment सही नहीं होगा कि कौन सी जो blade है वो मेरे लिए कितनी उस पर कितनी सही है अब यह तो big chrome platinum ऐसी एक blade है जो grease में बनती है लेकिन भारत में available है links of course of course सारे products के links या जहां से आपको products मिल सकते हैं वो contact information मैं आपको description में share करता हूँ तो please description देखा कीजिए उसमें additional information भ बात करूंगा लेकिन वीडियो के end में तो please miss मत करना important point है मैं बता रहा था कि big chrome platinum तो एक foreigner blade है foreign की blade है इंडिया में नहीं बनती हो grease में बनती है लेकिन इंडिया की अगर आप blades try करना चाहो तो यार हर किसी लिए possible नहीं होता कि यार you know wilkinson sword की 50 blade ले लो आपको नहीं जमी वेस trial pack of Indian DE blades available है तो मुझे ऐसा लगता है कि definitely जिन लोगों नहीं इसका फाइदा उठाया प्लीज उठाओ क्यों काफी लोगों नहीं लिया है काफी लोगों वे पता पड़ा कि इतनी Indian blades देखो आप कौन कौन सी है चाहे तो वीडियो को pause करो RK है winner है 7 o'clock परमाशार्प stainless blade वैसे market में मिलती ही नहीं है Amazon पे भी नहीं मिलती ही Lose market में भी नहीं मिलती है ठीक है बाकी सब तो फिर भी मिल जाती है लेकिन ये कुछ blades इसमें ऐसी है जैसे statum हो गई ठीक है ये blades आपको ऐसे नहीं मिलेगी आउसको trial pack में मिलेगी लेकिन आप try कर सकते हो so this is really good I mean any new head shaver कोई भी इस नाम ही trial pack यार so आप decide कर सकते है भी concept आपके लिए सही है ठीक है अब shaving cream काफी देर तक बैठा रहा चेहरे पे ठीक है हमने हमारे जो column है जिससे हम लिखनी पारे वह भी हमने clear कर लिए और चालू करते है so hybrid का concept यह ही दोस्तों आपको पता है कि first pass with open comb because you want that aggression a slight aggression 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 का मतलब यह नहीं है कि यह smooth नहीं है it is a very smooth it is one of the smoothest open combs which I have ever used open comb side ठीक है और फिर consequented passes मतलब second या third pass जो है वो फिर हम close comb side से करेंगे तो चलिए शुरू करते है first pass with the grain rumor 7 hybrid with ultra knurled diamond knurled handle इससे आप कितना भी साबूर हो आपके हाथ में फीसर नहीं सकता है यह दर and big chrome platinum on use number 2 open comb यह ना okay brush के एक दूब ब्रिसल इस नॉर्मल शुरूवाट शुरूवत में brushes जो होते है वो ब्रिसल स्लूज करते है that's okay हा लेकिन एक shaving के अंदर अगर या एक lathering session के अंदर अगर आपके 15-20 ब्रिसल निकल गए मतलब 4-5 तक निकले पहले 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 शुरूवात में तो ठीक है that's okay we can understand कि हो सकता हो glue अगरे set हुआ नहीं होगा generally ऐसा होना नहीं चाहिए but still but अगर बार बार निकले जारे निकले इस तरफ करते हैं वेरी नाइस यार वेरी नाइस मतलब पारकर 26 के बाद में अगर मुझे कोई सबसे स्मूध ओपन कोम लगता है अभी तर तो यह रोमर 7 hybrid का ओपन कोम साइड है and mind you big chrome platinum में एक बड़ी ही sharp blade है feather के तर्ज पर परफार्म करती ही हो उसकी sharpness मेर को feel भी हो रही है लेकिन क्योंकि उसकी second shape है तो यह काफी smooth भी लग रही है कि आज दो दिन की दाड़ी है beard growth दो दिन की है today's beard growth ठीक है अगर आप नए नए wet shaving में आए हो तो प्लीज आप सिर्फ करो छोटे छोटे strokes definitely एक time आपका ऐसा आएगा जब आप लंबे लंबे strokes भी करोगे अपने preference के हिसाब से लेकिन शुरुबात शुरुबात में प्लीज छोटे छोटे strokes करो लंबे लंबे strokes करने में हाथ फिसल गया razor ऐसे की जगे ऐसे चल गई फिर मेर को में बोलना आप ठीक है आज की पानी का टेंपरेचर रूम टेंपरेचर से थोड़ा सा कम है pleasant लग रहा है cooling effect है shaving cream का और पानी भी थोड़ा ठंडा है जास्ट बारिश हुए भी इसलिए तो देखो न इतनी humidity है बहुत humidity है यार बट चलेगा कोई बात नहीं तो यहार मैं रिंस कर लेता हूँ smooth हुआ एकदम slickness अच्छी है sufficient slickness है थोड़ा पानी लगा के slickness चेक करता हूँ वैसे actually dry हुआ ही नहीं है और पानी लगा के तो यह फिर ultra slick हो गया है shaving mousse हजामत shaving mousse जैसा है क्या तो मुझे नहीं लग रहा उतना लेकिन इसमें sufficient slickness है ऐसा भी नहीं की बिल्कुल dry हो गया या ऐसे कुछ it is good nice slick shaving cream very good ठीक है तो अब मैं rinse करता हूँ और फिर हम करते है pass number two so rinse मैंने कर लिया shaving brush में जितना लादर अल्रेड़ी है पहले उसको ही हम apply करके देखते हैं कि हो sufficient है क्या मुझे तो लग रहा है sufficient हो जाएगा इससे यार तो अगर आप कभी shave कर रहे हो multiple passes और अगर आपको लग रहा है कि लादर आपके brush में बच रहा है shaving करने के बाद में तो next time के तुछ कम shaving cream ले लो उतना ही आपका shaving cream ज्यादा भी चलेगा good okay तो चलिए अब करते हैं हम pass number two लेकिन pass number two हम करेंगे close comb side से ठीक है side ones थोड़ से clear कर लेता हूं हमारे column जिनसे हम लिख नहीं सकते हाँ हम एक history जरूर लिख रहे है shaving के लिए लेकिन इनसे आप copy pen वाला हो लेकिने वाला नहीं है sorry for the bad joke यह काफी माइल्ड है इससे against the grain अराम से कर सकते हैं against the grain neck पे जब में shaving करता हूं तब में रिता हूं लंब लंब स्ट्रोक क्योंकि यहां पर अपनी जो attack strategy हो थोड़ी सी change हो जाती है whiskers के लिए अब आप बोलोगे ऐसा क्यों तो ऐसा इसलिए दोस्तों कि माल कीजिए आप नीचे से उपर stroke कर रहे हैं अगर against the grain आप नीचे से उपर stroke कर रहे हो तो ठीक है और आपका razor अगर इस तरीके से fissal से हुए गया तो फिर आपको cuts and nix लगेंगे अब अगर आप छोटे-छोटे strokes लेते हो ठीक है इस तरीके से छोटे-छोटे strokes लेते हैं यहाँ फिसलने के chances होता है इसलिए यहाँ पर maximum stable आपका निकल चुका है फिर आप जरूर ले सकते हो लंबे-लंबे strokes यह है उसकी strategy या यह उसका concept है काफी mild यार इसका close comb side really very good oh हो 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 अल्ट्रा स्मूध बेबी बॉटम स्मूध है आज की शेव सही में बेबी बॉटम स्मूध है यार आगे इन गालों पे तो मैंने नहीं इसलिए वह उको फील हो रहा है लेकिन अगर मैं नेक से करूँ ठीक है अब वापस से रिंस कर लेता हूं और फिर बात करते हैं हम आगे aftershave section में भी कुछ नया है तो देखते हैं आज एक नए टाइप का aftershave हम यूज़ करने वाले हैं Bombay shaving company का ही fit curry aftershave gel antiseptic formula paraben and sulphate free heels and hydrates your skin aftershave 100 gram का ये pack है इसमें क्या क्या है इसमें fit curry alum हम सबको मालूम है you all know aloe vera natural moisturizer to soothe your skin ये तो मैं भी आपको बोलता हूं pre-shave जैसे भी use करते हैं aftershave जैसे भी use करते हैं तो इनों ने किया ही है which hazel astringent and anti-inflammatory properties closes the pores and keeps skin irritation and bacteria free और menthol for the cooling effect of course to keep relaxed and refreshed अब enhanced with natural ingredients cruelty free silicone free made in India है भारत में बना हुआ है और pH balance है मतलब acidity भी इसमें balance है इसमें marketing और manufacturers के details दिए हुए है आप चाहे तो pause करके देख सकते हो इसका price है 245 और बाकी सारे ingredients भी इदर दिया हुए है मैंसे लिंक आपको दे दूँगा यह description में तो आप जाके detail में देखो अच्छे से दिखेगा आपको बट हम इसको open कर लेते हैं अब ठीक है यह इसका pack है और मैं इसको यूज नहीं किया अब तक तो देखो यह इस तरीके के इसकी जो है वो container है ओके और इसको कर लेते हैं open यह proper gel form का है ओके देखो हरे color का type का gel दिख रहा है मैं को यूँ देख रहा हूं तो मैं कोँँ दिखने रहा है ओ खाई जब कैम्ट उपर में दिख रहा है तो हरे कलर का पर ठोले के चलेकर हम थोड़ा सा लेते हैं ज्यादा नहीं जहरा सा प्लड़ा ही जल लेते हैं जब लेते हें इतना एंग से लगबन ठीक है और इसको रब कर लेते हैं हाथ को से को अक हुई अच्छा इंट्रेस्टिंग फिटकरी वाली जो टिंगल होती है वो तो मुझे हो रही है खास करके यहाँ पर नेक पर क्योंकि अगेंज दिग्रेन किया था इसके लिए उपरी हिस्से में इतनी जादा नहीं हो रही है यहाँ पर जादा अगेंज दिग्रेन किया है तो यहाँ थोड़ी टिंगल मुझे डेफिनिटली महसुस है रही है और स्किन अलोवेरा है तो मॉइस्चराइज है विच हेजल इसमें है तो एस्ट्रिंजंट और अंटी इंफ्लमेटरी का काम कर रहा है तो फिटकर ही भी अस्ट्रिंजंट होती है वो भी पोर्स क्लोज करती है और प्लस अंटी सेप्टिक इफेक्ट भी देती है और मैंथाल, सो कूलिंग इफेक्ट तो यार इतना कुछ नहीं लग रहा है वो एलोवेरा जेल पर जब हवा लग रही है तो थोड़ा थंडा मैसूस हो रहा है अगर मुझे लगा थोड़ी देर बात ठीक है शेविंग करके कम्ट्रीट हो गया वीडियो उसके बाद लगा तो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको बता दूँगा या मैं एडिटिंग करके यहां पर आपको बता दूँगा कि भी मेरे को ठंडा लगा है अब हम बात कर लेते हैं रेजर की तो दोस्तों आज हमने यूज किया रोमर सेवन हाइब्रेड है आपको पता है अब इसका नया मॉडल भी आ गया है यह एक अलग हैंडल के साथ में इस पर पीवीडी कोटिंग है इस पर ठीक है इसका भी लिंक मैं आपको दे दूँगा ड इसर लिया उनको काफी मजा आया उन्होंने मुझे फीडबैक शेयर किया कि भाई अमेजिंग ठीक है तो यह परफॉर्मंस दोनों का अल्मोंस सेम रहेगा हैंडल पर नर्लिंग थोड़ा सा अलग है कोटिंग अलग है बट परफॉर्मंस इसका सेम ही रहेगा ठीक है ब्ले के जैसी परफॉर्म करती है ठीक है तो अफकॉर्स लिंग आपको मिल जाएगा नो डाउट गुट ब्लेड बिक कों ब्लाटिनम ब्लेड ब्रश पर्ल शेविंग का सिंथेटिक ब्रिसल ब्रश ठीक है वेरी गुड नू कंप्लेंट्स एक दो ब्रिसल लूज हो है नॉर्मल शेयर करता है अधर्वाइस प्राइमा फेसी पहले यूज में मेरे कोई ब्रश अच्छा लगा वेरी सॉफ्ट अन्द स्किन प्रोड्यूस लाधर वेरी इजी ली आफ्टर चेंफ जल के बारे मैं इमने बात करी लिए है हाँ दोस्तों वीडियो खितम करने से पहले मैं एक इंपोर्डेंट जी बताना चाता हूं आपको कि वीडियो तो मैं बनाता ही हूँ आप लोग देखते हो एप्रिसेशन देते भी हो लेकिन बीज बीज में पोस्त भी शेयर करते हूँ अब आप बोलोगे पोस्त को शेयर करते हो तो यह कैसा होता है किसी प्रोड़क्ट पर क जाता है कोई लोगों ने लिया काफी लोगों ने नहीं लिया और फिर उसका प्राइस हो गया तो आपको उसका फाइदा उठाना चाहिए अगर आपको प्रोड़क लेना चाहते हो तो देखो बेफाल उसका प्रोड़क आपको लगता है या आप देख के उसका समझ सकते हो कि हार ये मेरे काम का हो सकता है definitely you should go for it. maybe that would be a complete game changer for you. वो तो कभी ट्राइ करेंगे हम बट गेम चेंजर है जिनकी आपका एक्सपरियेस पुरी दरीगे से चेंज कर सकता है वो ठीक है तो जरूर देखा करो यार मतलब वो लिंक पे क्लिक करके जाने में हर्स क्या है आप जाके देखो तो सही कि वो पोस्ट में बताया क्या गया है या फिर टीक है यार बैटके तो पर काफ़ी लोग देखो देखे लेते हैं के बारे में मैं कुछ नहीं कहना चाहता आप समझदार हूं और फिर से मिलेंगे हम एक अगली shaving में तब तक के लिए अपना ध्यान रखो keep up the good shaves बबाई और नमस्कार अच्छा यहां पे और shaving वीडियो आएंगे भी तो बिल्कुल मिस्स मत करो ठीक है देख लो उनको भी मज़ा जाएगा आपको रिलाक्स हो जाया बाई